त्रिशूल जो हमारे शिव जी के हाथों में होता है, इसकी इंग्लिश होगी ट्रिडेंट, ट्रिडेंट। डमरू जो हमारे शिव जी के हाथ में होता है, इसकी इंग्लिश होगी पैलेट ड्रम, पैलेट ड्रम। बांसुरी जो हमारे कान्हा जी के हाथों में होती है, इसकी इंग्लिश होगी फ्लूट, फ्लूट। शंख, शंख की इंग्लिश होगी कॉन्क, कॉन्क। गदा जो हनुमान जी के हाथों में होता है, इसकी इंग्लिश होगी मेस, मेस। चक्र जो विष्णु जी के हाथों में होता है, इसकी इंग्लिश होगी डिस्कस, डिस्कस। दीमक जो लकड़ी खाती है, इसकी इंग्लिश होगी टर्माइट, टर्माइट। घुन जो हमारे आटा दाल में पाए जाते हैं वो वाले घुन, इसकी इंग्लिश होगी वीवल, वीवल। मकड़ी का जाला जो मकड़ी बना देती है, इसकी इंग्लिश होगी वेब, वेब। मधुमक्खी का छत्ता, ये हमें आसपास पेड़ों में लगा दिख जाता है, तो इसकी इंग्लिश होगी बीहाइव, बीहाइव। मक्खी जो हमारे घर के चारों ओर भिनभिनाती रहती है, इसकी इंग्लिश होगी हाउस फ्लाई, हाउस फ्लाई। गिरगिट जो रंग बदलता रहता है, इसकी इंग्लिश होगी कमीलियन, कमीलियन। नेवला, ये भी हमारे घर के आसपास देखने को मिल जाता है, इसकी इंग्लिश होगी मोंगूस, मोंगूस। ततैया, ये भी हमें देखने को मिल जाता है, तो इसकी इंग्लिश होगी वॉस्प, वॉस्प। टिड्डा, ये भी हमें देखने को मिल जाता है अपने घरों में, इसकी इंग्लिश होगी ग्रास होपर, ग्रास होपर। झींगुर, ये भी हमें अपने घरों में देखने को मिल जाता है, इसकी इंग्लिश होगी क्रिकेट, क्रिकेट। धूप जो आपको झुलसा देती है, धूप की इंग्लिश होगी सनशाइन, सनशाइन। छांव जो आपको बहुत राहत देती है, छांव की इंग्लिश होगी शेड, शेड। कंकाल जिसको आप देखकर डर जाते हैं, कंकाल की इंग्लिश होगी स्केलेटन, स्केलेटन। मलबा, मलबा की इंग्लिश होगी डेब्री, डेब्री। रोड़ी, बजरी या कंकड़, इन सब की इंग्लिश होगी ग्रेवल, ग्रेवल। कीचड़, इसकी इंग्लिश होगी मड, मड।
दलदल, इसकी इंग्लिश होगी स्वाम्प, स्वाम्प। फोड़ा, फोड़ा की इंग्लिश होगी बॉयल, बॉयल। फुंसी, फुंसी की इंग्लिश होगी पिंपल, पिंपल। मुहासा, मुहासा की इंग्लिश होगी एक्नी, एक्नी। मोच, मोच की इंग्लिश होगी स्प्रेन, स्प्रेन। फफोला या छाला, इसकी इंग्लिश होगी ब्लिस्टर, ब्लिस्टर। तिल, तिल की इंग्लिश होगी मोल, मोल। मस्सा, मस्सा की इंग्लिश होगी वॉर्ट, वॉर्ट। घमोरिया, इसकी इंग्लिश होगी प्रिकली हीट, प्रिकली हीट और आप हीट रैश भी बोल सकते हैं। मुंह का छाला, इसकी इंग्लिश होगी माउथ अल्सर, माउथ अल्सर। पेट का छाला, इसकी इंग्लिश होगी स्टमक अल्सर, स्टमक अल्सर। उल्टी, उल्टी की इंग्लिश होगी वॉमिट, वॉमिट। दस्त, दस्त की इंग्लिश होगी डायरिया, डायरिया। घूमड़ा जो चोट के कारण बन जाता है, इसकी इंग्लिश होगी बम्प, बम्प। सूजन, सूजन की इंग्लिश होगी स्वेलिंग, स्वेलिंग। ये तीनों आज के हमारे क्विज हैं। सो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको इसका आंसर लिखकर बताना है। Thank you for watching this video. See you soon in the next video. Till then bye bye.